हेलो दोस्तों, नमस्कार, good morning to all of you. स्वागत है आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल ABHIYANTA CLASSES पर। तो दोस्त, आप सबको पता है कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की ओर से कल के डेट में अमीन, कानूनगो, लिपिक एवं बंदोबस्त पदाधिकारी का वैकेंसी आया है। और वैकेंसी तो आना ही था, क्योंकि मैंने दो दिन पहले अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से बताया था कि जल्द ही वैकेंसी आने वाली है और वैकेंसी जो होगी वो मार्क्स बेसिस पर ही होगा, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट का बहाली है और संविदा का जो बहाली होता है मार्क्स बेसिस पर ही होता है बिहार के नियमावली से। तो सबसे बड़ी बात है कि जब LRC Amin का वैकेंसी आया तो यहाँ पर छात्रों के साथ बड़ी धोखा हो रहा है। धोखा क्यों हो रहा है कि हम बता दे बताते चले कि आप सबको पता है कि Bihar technical service commission junior engineer का बहाली आया था वन एडवर्टाइजमेंट नंबर 2019 सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल का तिरसठ सौ उनासी पोस्ट, जिसमें कि यहाँ पर फाइनल मेरिट लिस्ट अभी तक घोषित नहीं किया गया है। तो इसमें क्या होगा कि जितने भी कैंडिडेट का, मतलब मैक्सिमम कैंडिडेट का जिनका कि बीटीएससी में सिलेक्शन हुआ है, उन सभी कैंडिडेट अभी एलआरसी का फॉर्म अप्लाई करेंगे। क्यों अप्लाई करेंगे? क्योंकि अभी बीटीएससी का सिलेक्शन प्रोसेस पूरा नहीं हुआ है, कंप्लीट नहीं हुआ है। इसी को लेकर उन सभी कैंडिडेट LRC Amin में भी अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, उन सभी कैंडिडेट का LRC Amin में सिलेक्शन होगा जिनका कि बीटीएससी जेई में पहले से सिलेक्शन हो चुका है। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात क्या है कि जिनका कम मार्क्स है, पहले से जिनका कम मार्क्स है या जो अभी पास आउट हो रहे हैं जिनका कम मार्क्स है, उनका सिलेक्शन मतलब सिलेक्शन न होने का चांस है। यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि इसका जो कटऑफ है काफ़ी हाई जाने की संभावना है। यहाँ पर कटऑफ जो है काफ़ी हाई जाने की संभावना है। कटऑफ काफ़ी क्यों जाएगा हाई, क्योंकि मैं बताता हूँ। जब एल जब बीटीएससी का ही ओबीसी का कटऑफ 78 के अप्रॉक्स गया है, मतलब बीसी कैटेगरी का 78 के अप्रॉक्स गया है, तो आप समझ सकते हैं कि उन सभी कैंडिडेट जब चौंसठ सौ बहाली में ए, मतलब कटऑफ हाई गया है, उतना हाई गया है, तो उन सभी कैंडिडेट का मार्क्स ज़्यादा होगा, तो उन सभी कैंडिडेट का राजस्व एवं भूमि सुधार में यहाँ पर सिलेक्शन होगा। और सबसे बड़ी बात कि जो 2020, 2021 में कैंडिडेट पास आउट हुए हैं डिप्लोमा बिहार से, उन सभी या फिर कहीं से भी, उन सभी कैंडिडेट का इसमें सिलेक्शन होगा, क्योंकि मैक्सिमम मार्क्स से काफ़ी सारे छात्रों ने पाया है। तो 2020, 21 और 22 के भी कैंडिडेट इसमें शामिल होंगे, लेकिन उन सभी कैंडिडेट रह जाएँगे जिनका कि कम मार्क्स है पहले से, ठीक है, या अभी भी कम मार्क्स आ रहे हैं उन सभी का। तो छात्रों के साथ धोखा हो रहा है। सबसे पहले क्या होना चाहिए था, एक बात जान लीजिए कि LRC Amin का जो कटऑफ है, आप सबको बता देता हूँ कि 80 प्लस रहने वाला है, चाहे वो जनरल रहे, बीसी रहे, ईबीसी रहे, एससी एसटी का थोड़ा सा गिर सकता है, बाकी सबका 80 प्लस रहने वाला है, ये आप मान के चलिए, ठीक है।
तो सबसे बड़ी बात है यहाँ पर क्या करना चाहिए था एलआरसी डिपार्टमेंट को, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग को, कि सबसे पहले बीटीएससी का वैकेंसी क्लियर हो जाना चाहिए था, उसके बाद इसका एडवर्टाइजमेंट निकालना चाहिए था। लेकिन एडवर्टाइजमेंट पहले निकल गया, तो यहाँ पर उन सभी कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा जिनका बीटीएससी में पहले से हो चुका है। तो यहाँ पर तो छात्रों के साथ काफ़ी गड़बड़ी हो रहा है, धोखा हो रहा है, इतना तो हम मानते हैं। आप क्या सोचते हैं, अपना राय कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि एलआरसी से रिलेटेड और जूनियर इंजीनियर से रिलेटेड सबसे पहले सही सटीक इन्फॉर्मेशन पहुंचने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।